Assalamualaikum Dosto, आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की दो बड़ी अपडेट जो है वो आप तमाम दोस्तों के साथ यहाँ पर शेयर करने वाले हैं। पहले जो अपडेट है दोस्तों वो कोरोना वायरस के हवाले से, जबकि दूसरी जो अपडेट है वो बाबर शॉप यानी कि सैलून के हवाले से है। तो ये दोनों ही अपडेट आप तमाम दोस्तों के लिए अहम होने वाली है। तो अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं, सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। दोस्तों पहली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में पिछले 24 घंटे के अंदर 3733 नए कोरोना वायरस के मरीज़ जो हैं वो रिकॉर्ड किए गए हैं, जबकि टोटल 1,16,021 मरीज़ अब तक सऊदी अरब में रिकॉर्ड किए जा चुके हैं। जबकि पिछले 24 घंटे के अंदर 38 नए लोगों की मौत भी हुई है, जबकि टोटल मरने वालों की तादाद आठ सौ सत्तावन हो चुकी है। यहाँ पर आपको पता चले कि पिछले 24 घंटे के अंदर दो हज़ार पैंसठ कोरोना वायरस के जो मरीज़ हैं वो ठीक हुए हैं, जबकि टोटल अस्सी हज़ार उन्नीस लोग अब तक सऊदी अरब में कोरोना वायरस के जो मरीज़ हैं वो ठीक हो चुके हैं। यहाँ पर आपको पता चले कि इस वक्त सऊदी अरब में पैंतीस हज़ार एक सौ पैंतालीस मरीज़ एक्टिव हैं जिनका इलाज चल रहा है, जबकि एक हज़ार सात सौ अड़तीस मरीज़ ऐसे हैं जो कि आईसीयू में हैं, यानी इनकी हालत काफ़ी ज़्यादा नाजुक यहाँ पर है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं पिछले 24 घंटे के अंदर किन सिटी में ज़्यादा कोरोना वायरस के जो मरीज़ हैं वो रिकॉर्ड पे आए हैं। यहाँ पर पिछले 24 घंटे के अंदर सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के जो मरीज़ हैं वो रियाद में रिकॉर्ड पे आए हैं, जिनकी तादाद एक हज़ार चार सौ इकतीस है। उसके बाद दूसरे नंबर पर जद्दा है, जहाँ पर दो सौ चौरानबे, मदीना मुनव्वरा दो सौ तिरानबे, अल दम्माम एक सौ चौदह, अल हुफूफ एक सौ सॉरी दो सौ छः, अल खोबर सौ, बुरैदा अठहत्तर, ताइफ सतहत्तर, मदीना मुनव्वरा चौहत्तर, अल मुबरज बावन, कतीफ़ बावन, जहरान पचास, हाफिल बातिन सैंतालीस, तबूक पैंतालीस, अल धिरिया चालीस, अल खर्ज चौंतीस, खमीस मुसैद बत्तीस, वादी अल दवासीर इकतीस, आभा अट्ठाईस, अल जुबैल अट्ठाईस, अल मजमिया अट्ठाईस, होता बनी तमीम बाईस, अल अयून बीस, बिसा बीस, हाइल बीस, जाजान बीस, नजरान उन्नीस, अर्रास रास तनूरा उन्नीस, अफीफ सोलह, उन्नैजा पंद्रह, रुफैदा तेरह, अर्रास बारह, अल खब्जी ग्यारह, अल नारिया ग्यारह, नफ़ी ग्यारह, यम्बो दस, साबिया दस, अल सुलई दस, माहिल असीर आठ, अलकौज छः, सरूरा छः, अरर छः, अल दवादमी छः, यानी कि बाकी सिटी में यहाँ पर छः छः पाँच चार तीन तीन दो दो एक एक मरीज़ यहाँ पर रिकॉर्ड किए गए हैं। दोस्तों अगली अपडेट जो है वो सऊदी अरब में सैलून के दुकानों के हवाले से है, यानी बाबर शॉप के हवाले से है। जैसा कि अक्सर आप तमाम दोस्तों के सवाल मिलते रहते हैं कि भाई सऊदी अरब में सैलून की जो दुकानें वगैरह हैं वो कब तक ओपन होंगी। इसी के हवाले से जो अपडेट है वो जारी हुई है, जो सोचा आप तमाम दोस्तों के साथ यहाँ पर शेयर किया जाए।
जैसा कि आप लोगों को पता चले कि सऊदी अरब में जो सैलून दुकानों के मालिकान हैं, उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से ये कहा है कि हमें भी रूल्स रेगुलेशंस के तहत जो है वो काम करने की परमिशन दी जाए, जबकि यहाँ पर बाकी जो काम काज हैं वो रूल्स रेगुलेशंस के तहत काम करने की परमिशन दी गई है, तो हमें भी यहाँ पर परमिशन दी जाए। क्योंकि यहाँ पर जैसा कि आप लोगों को याद होगा कि कुछ टाइम पहले ही सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के जो अंडर सेक्रेटरी हैं डॉक्टर अब्दुल्ला यासीरी हैं, उन्होंने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि सऊदी अरब में ऐसे काम काज जो समाजी दूरी के वसूलों को पूरा नहीं करते हैं, उन्हें जब तक सऊदी अरब में कोरोना वायरस पर काबू नहीं पा लिया जाता है, जब तक उन्हें काम करने की जो है वो परमिशन नहीं दी जाएगी। तो इसी के चलते यहाँ पर जो सैलून के दुकानों के मालिकान हैं, उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से कहा है कि हमें इस वक्त बहुत ही ज़्यादा नुकसान का जो है वो सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो दुकानों के किराए हैं वो भी हमें देने पड़ते हैं, जबकि बिजली का जो बिल है वो भी हमें यहाँ पर देना पड़ता है और वर्करों का जो सैलरी है वो भी यहाँ पर हमें देना पड़ता है। और यहाँ पर बताया है कि जो हमारे सैलून के काम में इस्तेमाल होने वाले जो सामान होते हैं वो भी गर्म के मारे जो है यहाँ पर ख़राब हो रहे हैं, यानी कि हमें बहुत ही ज़्यादा नुकसान यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में हमें भी जो है जो भी रूल रूल्स रेगुलेशंस सैलून की दुकानों के लिए बनाए जाएँ उस पर हम काम करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमें भी जो है यहाँ पर काम करने की परमिशन दी जाए। लेकिन इस हवाले से अभी कोई भी अपडेट नहीं है कि सऊदी अरब में जो सैलून की दुकानें हैं वो कब तक ओपन होंगी। और यहाँ पर सैलून के जो दुकानों के मालिकान हैं उन्होंने आगे ये भी कहा है कि अगर हमारी जो दुकानें हैं उनको खोलने की परमिशन यहाँ पर नहीं दी जाती है तो ऐसी सूरत में जो हमारे वर्करों के इकामे की फ़ीस है वो माफ़ की जाए, या फिर जो हमारे लाइसेंस यानी जो लाइसेंस होते हैं दुकानों का उसकी जो फ़ीस है वो यहाँ पर माफ़ की जाए, और भी जो यानी कि इंश्योरेंस कार्ड वगैरह की जो फ़ीस वगैरह होती है वो यहाँ पर माफ़ की जाए, यानी कि इस तरह की जो चीज़ें हैं वो माफ़ की जाए ताकि हमें भी थोड़ा राहत मिले, थोड़ा सुकून मिले, क्योंकि हमारी दुकानें जो हैं वो यहाँ पर चल नहीं रही हैं और हमें जो है इन तमाम चीज़ों को यहाँ पर हुकूमत को पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हुकूमत भी हम लोगों के बारे में सोचे, या तो हमें काम करने की परमिशन दे या फिर हमारा जो वर्करों का ख़र्चा है यानी कि जो इकामे का ख़र्चा है या फिर जो लाइसेंस की फ़ीस है, इंश्योरेंस फ़ीस है, वो तमाम चीज़ें यहाँ पर माफ़ करे ताकि हम लोग भी यहाँ पर थोड़ा सा सुकून महसूस करें। तो ये एक अपडेट जो है वो अभी फ़िलहाल जारी हुई है। लेकिन यहाँ पर जो सैलून की दुकानें हैं जिस हिसाब से अभी फिर कोरोना वायरस के जो मरीज़ सऊदी अरब में रिकॉर्ड किए जा रहे हैं, इसको देखते हुए ऐसा लगता नहीं है कि अभी फ़िलहाल सऊदी अरब में जो सैलून की दुकानें हैं वो उन्हें खोलने की परमिशन सऊदी हुकूमत जो है वो देगी। जब तक सऊदी अरब में थोड़े बहुत जो कोरोना वायरस हैं उस पर कंट्रोल नहीं नहीं पा लिया जाता है, जब तक सऊदी अरब में जो सैलून की दुकानें हो गई या फिर ब्यूटी पार्लर वगैरह हो गए, इन तरह इस तरह की जो दुकानें हैं उन्हें खुलने की परमिशन यहाँ पर नहीं दी जाएगी। तो ये एक लेटेस्ट अपडेट थी जो आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर किया जाए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल के आइकन को जरूर प्रेस प्रेस कर दें, क्योंकि यहाँ पर आपको सऊदी अरब की जो भी अहम तरीन खबरें होंगी वो देखने को मिलती रहेंगी।